Hello दोस्तों, अगर आप एक व्हाट्सअप यूज़र्स हैं, व्हाट्सअप को यूज़ करते हो तो ये video आप ही के लिए। इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ, काफ़ी पर्सन कह रहे हैं कि भाई हमारे जो whatsapp पर जब कोई notification सेंड करता है तो उसकी जो टाइमिंग होती है वो चेंज होती है, वो गलत होती है। जिस वक्त पर वो मैसेज करता है वो टाइम हमें शो नहीं होता है, उससे अलग कोई और टाइमिंग शो होती है। कहने का मतलब ये है कि किसी पर्सन ने मैसेज किया हमें और वो जो notification आया उसकी टाइमिंग गलत होती है, जबकि जो टाइम होता है वो अलग होता है, लेकिन notification की जो टाइमिंग होती है वो अलग हो जाती है। ऐसा क्यों हो रहा है, इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करें? तो अगर आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हो तो video को बिना स्किप किए आपको एंड तक देखना होगा। video स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं Shahid S S YouTube channel. Channel पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल notification कॉल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी video की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपकी notification टाइमिंग की प्रॉब्लम है व्हाट्सएप के अंदर तो इसको सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना है, वहां पर चेक करना है कि आपके इंस्टाग्राम का कोई न्यू अपडेट तो नहीं आया हुआ है। अगर आपके इंस्टाग्राम का न्यू अपडेट आया हुआ है तो सबसे पहले आप उसको अपडेट कीजिए। उसके बाद में आपको क्या करना है, अपने फ़ोन को ऑफ़ करना है, उसके बाद में ऑन करना है। फिर आपको चेक करना है कि notification की जो टाइमिंग आपको गलत शो हो रही थी वो सही हुई या फिर नहीं। ऐसा करने से आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो आप एक बार चेक करेंगे कि आपके फ़ोन के अंदर जो टाइमिंग हो रखी है वो कौन सी है, कैसी है, वो सही भी है या फिर गलत आपने वहाँ पर टाइमिंग सेट कर रखी है। आपको ये भी चेक करना है अपने फ़ोन की टाइम, आपके फ़ोन के अंदर क्या टाइम है और आप दूसरे के फ़ोन से मिला सकते हो, उसको देख सकते हो। अगर आपको ऐसा लगता है कि टाइमिंग भी गलत हो रही है तो उसको भी आपको सेम मिला लेना है, सेम कर लेना है। और अगर आपको ऐसा लगता है कि टाइमिंग तो बिल्कुल सही है तो आपको यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब हम यहाँ पर व्हाट्सएप को यूज़ करते हैं और कोई हमें मैसेज सेंड करता है तो अगर हम मैसेज को उसके सीन बहुत देर बाद करते हैं तो हमें वहाँ पर उसकी टाइमिंग थोड़ी बहुत जो है ना चेंजिंग्स दिख जाती है, उसमें थोड़ा बहुत गलत दिख जाता है। तो इसमें ऐसा नहीं है कि हमारी जो है ना notification की टाइमिंग गलत हो रही है। कभी-कभी यहाँ पर ऐसा होता है कि नेटवर्क की प्रॉब्लम की वजह से हमें टाइमिंग गलत दिखाई जाती है, जबकि ऐसा कुछ नहीं होता है, सब कुछ सही होता है। और ये तब होता है अगर हम बहुत देर के बाद में मैसेज को सीन करते हैं। और अगर आप मैसेज आते ही तभी के तभी सीन कर रहे हो और तब आपकी जो है यहाँ पर कोई भी दिक्कत आपको नहीं आती है, टाइमिंग गलत नहीं होती है, तो समझ लीजिए कि ये लेट की प्रॉब्लम है। मैंने आपको दो से तीन चीज़ें बताई हैं, ये चीज़ करके देख लीजिए, आपकी प्रॉब्लम जो है इसमें सॉल्व हो जाएगी। I hope कि आपको ये video अच्छी लगी होगी, आपको पसंद आई हो तो उसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली video में।